उत्तराखंड के बागेश्वर जिले से दुखद खबर सामने आ रही है, जहां घास काटने गई महिलाओं पर सुअर ने हमला बोल दिया। जी हां, वहीं हमले के चलते एक महिला चट्टान से रामगंगा नदी में गिर गई, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। तो वहीं ग्राम प्रहरी की सूचना पर पुलिस रेस्क्यू के लिए रवाना हो गई है। तो वहीं जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी शिखा सुयाल के अनुसार बुधवार को मलखा डुंगचरा के ग्राम प्रहरी ने पुलिस को बताया कि उनके गांव की चार महिलाएं घास काटने के लिए सुबह जंगल गई थी। जंगल में अचानक जंगली सुअर ने महिलाओं पर हमला कर दिया। इस हमले में नारायणी देवी पत्नी चंदन सिंह उम्र 40 वर्ष चट्टान से रामगंगा नदी की तरफ खाई में गिर गई, जहां खाई में गिरने से उनकी मौके पर ही मौत हो गई। सूचना के बाद पुलिस और वन विभाग की टीम मौके पर रवाना हो गई है। ग्रामीणों का कहना है कि उनके द्वारा कई बार सुअरों के आतंक से निजात दिलाने की मांग की जाती रही है, परंतु उनकी मांग को हमेशा अनसुना कर दिया जाता है। सुअरों के कारण गांव के लोग अपने मवेशियों के लिए चारा भी नहीं ला पा रहे हैं। उन्होंने वन विभाग और जिला प्रशासन से सुअरों के आतंक से निजात दिलाने की मांग की है। धन्यवाद।
आज की खबरें प्रेजेंटेड बाय जल संस्थान। हर घर नल, घर घर जल। जल के महत्व को समझें, जल बचाएं, जीवन बचाएं। चंपावत जल संस्थान द्वारा जनहित में जारी।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर द पब्लिक मैटर को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए द पब्लिक मैटर. नमस्कार।